तो हमारी कलोनी में रहने वाली बसंती आंटी का एक लौता बेटा था कलोनी की लड़कीओं को तो बस वो फिदा रहती थी उस पर ये वो भी क्यों न दिखने में वो भी कुछ वैसा वैसा नहीं था एक तम हिंदी फिल्मों के हीरो जैसा और उपर से ही डी फार्मा की पढ़ाई करके आया हुआ था डाक्टर बनना था उसे पैसो की कोई कमी नहीं थी उसके यहां साधी के लिए तो बस लड़कियों की लाइन ही लगी रहती थी उसके लिए एक तिन मैं थी जिसे उससे साधी करने में कोई इच्छा नहीं थी इसलिए नहीं की मुझे से मुझे उसमें दिलचस्पी भी नहीं थी बलकि इसलिए कि मुझे पता था कि वह मेरा कभी हो ही नहीं सकता या यू कहूं कि वह मेरे बारे में कभी सपने भी में सौच नहीं सकती ती और इन सब के पीछे कि बस एक ही वज़ा थी मेरा साउना रंग आंखे बड़ी बड़ी सीधे लंबे बाल बस एक ही दाग था वह मेरा साउना रंग और सोचने वाली बात तो यहां थी कि डॉक्टर सिव मुझे क्यों पसंद करेगा देखा जाये तो बाकि सारी लड़कियों में से मुझे कोई ज़्यादा सुंदर और पढ़ी लिखी और अमेर थी और मैं एक समाने परिवार से एक दिन मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा था माने कहा चलो डॉक्टर को दिखाते हैं मैं तयार हुई और मा मुझे सिव के क्लिनिक पर ले आई मैंने कहा मा तुम मुझे यहां क्यों ले आई माने कहा चुप रहो तुम इसी बहाने उसे देख भी ले ना क्या पता तुम उसे पसंदा जाओगी यहां सुनकर मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मुझे इस बात पर खुश होना चाहिए या पुरा लगना चाहिए कितनी नामुंकिन से बात थी या हम दोनों फिर अंदर गए माने अपनी पहचान बताई हुआ सीव के पापा की दोस्त की पत्नी है सीवने भी कहा हां पहचाना मैंने आपको माने कहा या मेरी बीटी सिवानी है इसकी तबियट ठीक नहीं है आज सिवने मेरी तरफ देखा और मेरी बीपी चेक करने लगा मुझे बड़ी हैरानी हुई कि वह मेरा बीपी फिर से क्यों चेक कर रहा है जबकि नर्स ने पहले से ही बीपी और वजन चेक अप करके ही एक कागज पर लिखकर दे दिया था अचानक हम दोनों की नजर एक हुई और मैं चैसे उसकी आँखों में ही खो गई उसने कहा चिंदा करने वाली कोई बात नहीं है बस बीपी लो है मैं दवाई देता हूँ ठीक हो जाएगा घर पर अभी घर आ गए रात भर मैं सोई नहीं पाई कुछ तो बात थी उसकी आँखों में जो मुझे मैं समझ नहीं पा रही थी और चार-पांस दिन बाद जो हुआ उसे पर तो मुझे विस्वास ही नहीं हो रहा था से उने पापा से मेरे रिस्ते की बात की मैं हैरानी भी थी और खुश भी थी मुझे समझ नहीं आ रहा था कि उसने मुझे कैसे पसंद किया मेरी माने तो मुझे कहा था कि विदेश से पढ़कर आया है उसकी सोच सुन्दरता को लेकर आलग ही होगी और तुम्हारा सिर्फ रंग साउला है वरना तुम बाकी लड़कियों से भी ज़्याद सुन्दर हो हमारी साधी स्ताय हो गई और या बात पूरी कलोने में आग की तरह फैल गई सभी बस यही बात किये जा रहा है थे कि आखिर सिर्फ ने इतने सारी लड़कियों को छोड़कर मुझे ही क्यों पसंद कर लिया पर हमारे घर में तो बस खुजिया ही खुजिया थी सिर्फ मुझे रोज फोन करता मैसेज करता कहता कि कैसे वो मेरी पहली नजर में ही क्लेन बोल्ड हो गया था मेरी आखे उसी बहुत पसंद है उसके ऐसे बोलने पर मुझे ही मन नहीं मन बात सच नहीं लगती थी किवा बिदे से पढ़कर आया है उसके विचार करने का तरीका अलग है मैं मन ही मन बहुत खुश थी सिव को कुछ तो मुझे पसंद आया होगा जिसकी वज़ा से उसने सीधे मेरा हाथ ही मांग लिया साधी का सारा खर्च सिव के घर वाले ही करने वाले थी हमें कुछ भी नहीं करने की दिया यहां तक कि हमारे रिस्तेदारों के कपड़े भी उन्होंने ही गिफ्ट किये थे मेरा साधी का जोड़ा और बाकी कपड़े तो डिजाइनर थे जिनकी कीमत लाँखों में थी सोना तो इतना चढ़ाया जिदना हमने कभी सोचा या देखा भी नहीं होगा हमारी साधी हो गई इस्टेट पर सिवा की मौसी की लड़की आई उसकी चचेरी पहन उनकी कानों में दीरे से कहने लगी भाई तुम्हारी चॉइस को क्या हो गया है तुम्हारी चॉइस तो बड़ी क्लासी रहा करती थी फिर अब मुझे यह बात सब सुनकर बहुत बुरा लगने लगा मुझे रोना आ गया सिवा ने उसे फटकार करवाइश्टेश से नीचे उतार दिया लेकिन मेरा रोना बंद नहीं हुआ अब मेरी वज़ा से सिवा को भी सुनना पड़ा साधी हुई और मैं सिव के घर पहुची तो उसे घर तो कहा नहीं जा रहा था वह तो माल था वहां पहुचने पर मुझे सिव के कमरे में बैठा दिया गया थोड़ी देर बात सिव कहा तुम अभी वही बात मेरी मौसी की बहान वाली भूल नहीं पा रही हो जा रही थी वह बोला ऐसे क्या देख रही हो यह तो सच्चा प्यार होता है बिना बताए अपने साथी के मन की बात को जान लेना मैं आज खुद को बहुत ही खुद किस्मत समझ रही थी उसने कहा और तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें ऐसे ही बाहर से निकाल दूँगा आज मेटकेल में कितनी तरक्की कर ली है कितनी उपाय है जो किया जा सकता है कुछ तो इंजेक्शन से ही तुम्हारा रंग साफ हो जाएगा चेहरा भी खुल उठेगा तो मुझे ऐसे ही अच्छी लगती हो पर तुम्हारी आखे में जो आसू नहीं देख सकता इसलिए मैंने सोचा कि कोरा करने वाला इंजेक्शन की मदद से तुम्हे और सुन्दर बनाया जा सकता है सच में ऐसे हो सकता है बिल्कुल हो सकता है और हम तो कल से ही ट्रीटमेंट सुरू कर देंगे मैंने मन ही मन बहुत में खुस होने लगी और सोचने लगी कि अब बाकी लड़कियों की तरह भी मैं भी सुन्दर दिखूंगी अब मैं हसीन सपने संजोगने लगी स्यू भले ही एन आर आई था पर उसके विचार पेवहर से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता था उसका स्वभा और रह इंसान एक तम समान इंसान की तरह दो से दिन स्यू ने कहा कि उसकी डॉक्टर से बात हुई है और वा आज रात से ही इंजेक्शन देना सुरू कर देगा और दस दिन में ही मुझे कुछ फर्क दिखने लगेगा मैं खुद को आईने में देख रही थी कि इतने में स्यू आया और उसने मेरा हाथ पकड़ कर कहा तो मुझे वचन दो कि तुम इस ट्रेटमेंट के बारे में किसी से भी कुछ नहीं कहोगी मैं नहीं चाहता कि लोग इस बात को लेकर तरह तरह के बात बनाए उसी रात स्यू ने मुझे पहले इंजेक्शन दिया और मुझे नेंद लग गई सुबा उठी तो मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा था जब मैं स्यू को बताया तो उसने कहा कि कभी कभी किसी चीज को साइड एफेक्ट हो जाता है चिंता करने वाली कोई बात नहीं है सब ठीक हो जाएगा थोड़ा साहन कर लो मैं कुछ नहीं बोली दूसरे दिन फिर जिवा ने मुझे इंजेक्शन दिया मुझे कहरी नेन लग गई पर सुबा उठी तो दर्द आसना आसनीया नहीं लग रहा था पर मैं किसी को बता भी नहीं सकती थी सिर्फ मेरा ट्रीटमेंट सबसे चुबा चुबा कर करते थे पर मुझे बहुत दर्द होता था और मुझे कहरी नेन भी आ जाती थी मुझे ऐसा लगता था कि मुझे यह दवाईयों से बहुत उलज़र महसूस हो रही है मैं जैसी हूँ वैसे ही मुझे ठीक होना चाहिए था मैं करती भी क्या सिव आजरात फिर मुझे इंजेक्शन नहीं दिया तो आज फर्क नहीं पड़ेगा सिव को बुरा ना लगे इसलिए मैंने वह इंजेक्शन बदल दिया और उसके जगत ताकत का इंजेक्शन रग दिया सिव ने तो मुझे इंजेक्शन लगा दिया और मैं आखे बंगर के सोने का नाटक कर रही थी उसे लगा कि मैं कहरी नेन में सो रही हूँ उसके बाद जो उसने मेरे साथ किया उसने मेरे सरीर पर ही रोंगटे खड़े हो गए ऐसा कोई किसी का दूस्मन भी किसी के साथ नहीं करेगा जो सिव ने मेरे साथ किया मैं तो उसकी पतनी होने के बावजोद भी वो मेरे साथ ऐसा कर रहा था मैं जट्टे उटकर पैट की और सिव के चेहरे का रंग उड़ गया था वा हैरान होकर बोला तुम अभी तक सोई नहीं मैंने गुशे से पूछा ये क्या कर रहे हो तुम सिव ने मेरे साथ क्यों पहले तो उसने मैं सोच मुझसे जूड बोला कि कोसिस की पर जब मैं उस गुसे से कहने लगी अगर तुम सच नहीं बताया तो मैं सच सब को सब बता दूँगी फिर जो उसने बताया उसे सुनकर मेरे पैरो तले जमीन खिसक गई अब मुझे समझ आ रहा था कि क्यों उसने इतनी सुन्दर और पड़ी लड़कियों को छोड़कर मुझे साधी की क्योंकि मुझे जैसे समान लड़की को वा सहच की काबों में कर सकता था लेकि मैं सोच ली थी कि अब मैं चुप नहीं बैटने वालों मैं चिला चिला कर पूरे घर को सर में उठा लोंगी और मैं अपने मंबी पापा को फोन करके भी बुला लिया था साधी की तीसरे दिन ही मैं अपने माई के चली गई आसपड़ोस में लोग तरह तरह की बाते बनाने लगी जैसे कि सब कुछ मेरी वज़ा से हुआ हो मेरे चरितर पर ही उंगली उठाने वालों पर मैं दबी नहीं ना मैं डरी हुई हूँ मैं चुबी नहीं बैठी मेरी एक सहली का पती वकील था उसकी मदद लेकर मैं सिवा को सिवा की बीरोध एक केस फाइल किया मेरी माने मुझे रोकने की बहुत कोसिस की पर मैं सोच रखा था कि सिवा जैसे इनसान को उसके कर्मों की सजा मुझे चरूर देना था उसका असली चेहरा सभी के सामने आना चाहिए था कैसे भी केस की तारी सारी मीडिया जमा थी वहां मैं कोट में सिवा की सारी हकीकत बताई दरसल सिवा पहले से ही साधी सुदा था उसने वीदेश में ही एक लड़की से साधी कर ली थी और वह उसे बहुत प्यार भी करता था लेकिन वह लड़की मा नहीं बनना चाहती थी जिसमें कि वह उसके सरीर पर कोई फर्ग ना पड़े और सिव चाहता था कि उन दोनों का एक बच्चा इस दुनिया में आए इसके लिए उसने मेरा इस्तमाल किया और ऐसा दुसकर मेरे साथ करता था जान बुच कर मेरा इस्तमाल उसने किया मुझे जैसी गरीब को और साहली लड़की की साधी करके उसे उन दुनों को बच्चा मेरे गर्व में डालना था वह बच्चा पैदा होती ही बच्चे को लेकर मुझे तलाग देकर पत्नी के पास चला जाने वाला था अपने देश में सेरोग्रेफिक लेनिक होने के करवा मेरी रजा मंदी के बिना वा मेरे करव में अपना बच्चा कैसे डख सकता था इसलिए उसने जोट का कर कि वा मुझे गोरे रंगा इंजेक्शन दे रहा है का कर मुझे इंजेक्शन दे कर बिहोस करके मेरा चेक अप करता था जिस रात मैंने वा इंजेक्शन बदल दिया तो उस रात को IVF के दोरा मेरे करब में अपना बच्चा इंप्लांट करने वाला था उसकी पतने को अगर बच्चा नहीं चाहिए था या फिर उसे चरीर खराब होने नहीं करना था इसका मतलब यह तो नहीं है कि उन दोनों को मेरी जिन्दी की बरबाद करने का हाग नहीं था मेरी वकील ने सिव के खिलाब एक केस दर्ज किया ठोस साभूत पेस किया और उसे योगे सिच्चा भी हुई जो लोग पहले मेरे चरीतर पर उंगली उठा रहे थे वही लोग आज सिव के घर वालों को नाम रख रहे हैं कि वह ऐसी गंदी गंदी हरकत करती हैं मेरा और सिव का तलाक हो गया मैं आज अकीली थी पर मेरी किस्मत मेरे साथ थी क्या कहूं कि भगवार नहीं उसी रात मुझे बुद्धी दी और मैं इंजेक्शन बदल दी वरना मेरे जिंदी की तो आधी या धोड़ी रह जाती क्योंकि सिव ने अपने बच्चा इंप्लांटेसन के जरिया मेरे गर्व में डाल देता और मैं नौ महीने तक उसकी मा बनी रहती और जैसे ही मेरा बच्चा इस दुनिया में आता वह ले लेता ऐसी मा कैसे मैं अपना बच्चा देती थी जब मैं उसे अपने जन में देती तो मैं हरगी नहीं देती लेकिन सिव मुझे जबरजस्ती ले लेता इसलिए मुझे तलाग लेना पड़ा यह कहानी दोस्तों हमें यह सीख पढ़ा देती है कि सभी माता पिता अपने बेटी के लिए अमें लड़का ढोने की जगा चाहे गरीब लड़का होपर संसकारी लड़का देख कर ही साधी करे क्योंकि अगर तो टाइम का खाना और सम्मान मिले तो कोई लड़की भी ऐसी अपनी जिन्दी की सुख सान्ती से काट लेगी लेकिन इनसानी खराब हो तो कभी भी खुसी नहीं रह सकती मैं यह कदम इसलिए उठाया ताकि आगे से कोई भी लड़की लड़के को गलती के कारण उसकी बली ना चड़े और गलती से भी किसी ने लड़का लड़की के साथ दुसकर्म करता है तो वह लड़की चुपना रहे प्लीज मेरी तरह आगे बढ़े कदम उठाए और उसे या हक है कि लड़ाए लड़ने का उसे तलाग ले ले अपने माता पिता के साथ रहे तो ये कहाने आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें धन्यवाद